सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपकी ऑनलाइन क्लास में। बच्चों, मैं आपके हिंदी भाग एक की अध्यापिका हूँ और मैं आप लोगों को हिंदी भाग एक पढ़ाऊँगी। यह हिंदी की बुक है जिसका नाम नूतन गुंजन हिंदी पाठमाला है। और बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ एक, जिसका नाम है वह शक्ति हमें दो। बच्चों, हम धार्मिक स्थलों पर क्यों जाते हैं? तो धार्मिक स्थलों पर हम पूजा करने के लिए जाते हैं, हम प्रार्थना करने के लिए जाते हैं। हम प्रार्थना क्यों करते हैं बच्चों? हम प्रार्थना इसलिए करते हैं कि भगवान हमें शक्ति प्रदान करे और हमारा मन जो अशांत रहता है वो उसे शांति मिले। किन आप बच्चों, आप लोग आप बताइएगा, आप किन्हीं दो अच्छी बातों के बारे में बताएँ तो बच्चों आप लोग हमें ज़रूर बताइएगा इसके बारे में। प्रार्थना जो होती है वह मनुष्य को श्रेष्ठ बनाती है। जब भगवान से हम लोग सुबह नहा धो करके जब हम लोग भगवान के सामने हाथ जोड़कर खड़े होकर प्रार्थना करते हैं तो क्या होता है, हमें मन में मन में शक्ति मिलती है और बहुत ही अच्छा लगता है। यह प्रार्थना जो है मनुष्य में दया, ममता, परोपकार आदि गुणों का विकास करती है और उनका निर्माण भी करती है। प्रस्तुत प्रार्थना में कवि ने सभी लोगों की मंगल कामना व्यक्त की है। भगवान से कवि कह रहे हैं, वह शक्ति हमें दो दया निधि, कर्तव्य मार्ग पर डट जाएँ, पर सेवा पर उपकार में हम जगजीवन सफल बना जाएँ। हम दीनहीन निबलो बिकलों के सेवक बन संताप हरे, जो है अटके भूले भटके उनको तारे खुद तर जाएँ। छल दम्भ द्वेष पाखंड झूठ अन्याय से निस दिन दूर रहे, जीवन हो शुद्ध सरल अपना शुचि प्रेम सुधारस बरसाएँ। निज आन बान मर्यादा का प्रभु ध्यान रहे अभिमान रहे, जिस देश जात में जन्म लिया बलिदान उसी पर हो जाए। इस कविता को लिखे हैं मुरारी लाल शर्मा देशबंधु। बच्चों, इस कविता में कवि भगवान से प्रार्थना करके कह रहा है, वह शक्ति हमें दो दया निधि, कर्तव्य मार्ग पर डट जाए। दया निधि मतलब होता है ईश्वर, मार्ग मतलब क्या होता है? रास्ता।
कभी ईश्वर से प्रार्थना करके कह रहा है कि हे प्रभु, हे ईश्वर, मुझे ऐसी शक्ति दीजिए जिससे मैं अपने कर्तव्य के रास्ते पर डट करके खड़ा रहूँ। कोई भी मुश्किल आए, कोई भी बाधाएँ आए, लेकिन मुझे अपने कर्तव्य मार्ग से विमुख ना कर सके। पर सेवा, दूसरों की सेवा, पर उपकार, दूसरों की भलाई में जग मीन्स क्या होता है? जग मतलब संसार। दूसरों की सेवा और दूसरों की भलाई में मैं अपना जीवन सफल बना जाऊँ। यह जीवन जो मुझे बड़ी मिला है, बड़ी मुश्किलों से मिला है, उस जीवन को मैं अच्छे काम में लगाऊँ और इस जीवन को मैं अच्छे काम करते हुए बिताऊं। हम दीनहीन निबलो बिकलो के सेवक बन संताप हरें। दीन मतलब होता है गरीब, हीन मतलब क्या होता है? लाचार। निबलो मतलब होता है कमजोरों। बिकलो मीन्स क्या होता है? बिकलो माने होता है जिसका किसी एक अंग काम ना हो, काम ना करे, जैसे विकलांग व्यक्ति। सेवक मतलब क्या होता है? सेवक का मतलब होता है दास। संताप मतलब होता है कष्ट। भगवान हमें ऐसी शक्ति प्रदान कीजिए जिससे हम गरीब, लाचार, कमजोर और विकलांग लोगों की सेवा करके उनके दुखों को दूर कर सकूं। हे प्रभु, हमें ऐसी शक्ति दीजिए कि जिससे जो लोग व्यक्ति, जो व्यक्ति अपने रास्ते से भटक गए हैं या रास्ता भूल गए हैं, उनको सही रास्ते पर लाकर खुद सही रास्ते पर चलूं, खुद सच्चाई के मार्ग पे चलूं। छल दंभ द्वेष पाखंड झूठ अन्याय से निस दिन दूर रहें। छल मतलब क्या होता है? छल का मतलब होता है धोखा। दंभ मतलब होता है घमंड। द्वेष मतलब क्या होता है? ईर्ष्या। पाखंड का मतलब होता है झूठा दिखावा करना। और झूठ का मतलब तो आप लोग जाते जानते ही हैं, झूठ बोलना। निस दिन मतलब क्या होता है? हमेशा, दिन रात। कभी जो है ईश्वर से प्रार्थना करता है और कहता है, हे प्रभु, हमें धोखा, घमंड, ईर्ष्या ईर्ष्या और झूठे दिखावे से दूर रखिए। हम सदा सत्य बोलें और अन्याय के मार्ग पर कभी ना चलें और हमें हमेशा दिन रात इन सब दुर्गुणों से दूर रखिए। जीवन हो शुद्ध सरल अपना, शुचि प्रेम सुधारस बरसाएँ। ये हमारा जो जीवन है शुद्ध और सरल हो, और हम अपने जीवन में हमेशा प्रेम रूपी वर्षा करें। निज आन बान मर्यादा का प्रभु ध्यान रहे, अभिमान रहे। कवि जो है ईश्वर से प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि हे प्रभु, हमें अपनी आन बान मर्यादा मतलब क्या होता है? सम्मान। हे प्रभु, हमें अपनी आन बान और मर्यादा का हमेशा ध्यान रहे और प्रभु, हमें इस बात का अभिमान भी रहे कि हम अपने आन बान और मर्यादा को कभी धूमिल ना करें और हमेशा इसकी रक्षा करें। जिस देश जात में जन्म लिया, बलिदान उसी पर हो जाए। हे प्रभु, हमें ऐसी शक्ति दीजिए कि मैं जिस देश में जन्म लिया हूँ और जिस जाति में जन्म लिया हूँ, उसी की रक्षा करते हुए अपने आप को बलिदान कर दूँ। हे प्रभु, मुझे आपने इस धरती पर जन्म दिया है तो मुझे हमेशा सच्चाई के मार्ग में चलने की शक्ति प्रदान कीजिए, जिससे मैं हमेशा सच्चाई के मार्ग पर चलूँ। तो बच्चों, आप लोग इस कविता को याद करेंगे और कविता को आप लोग अपनी हिंदी भागे की कॉपी में लिखेंगे। एक तरफ़ एक कविता लिखेंगे और दूसरी तरफ़ इसी तरह जो चित्र बना हुआ है, इसको आप लोग बनाएँगे और इस कविता को आप लोग याद भी करेंगे। अब बच्चों, इस कविता से आपको क्या संदेश मिलता है, इसके बारे में आप लोग बता दीजिए। यह कविता हमें देश प्रेम, सभी व्यक्तियों में समान भाव, साहस और सेवा भाव तथा अपना सर्वस्व समर्पण करने की सीख देती है और यह हमें जीवन मूल्यों का विकास करती है। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आप लोग इस पाठ को अच्छे से समझ गए होंगे। और अब इसके बाद आप लोग यहाँ पे पेज को पलटिए और देखिए, ये शब्द अर्थ है, इसको आप लोग याद करेंगे। इसके नीचे है, देखिए यहाँ पे श्रुतलेख है, इस श्रुतलेख को आप लोग कॉपी पे लिखेंगे। मैंने आप पीडीएफ बना करके आपको भेज दी, भेज दिया है, जिसमें जिस तरह हम, मैंने कॉपी में लिखा है उसी तरह आप लोग लिखेंगे। श्रुतलेख को अपनी कॉपी में तीन बार लिखेंगे और प्रश्न उत्तर जब लिखेंगे तो क्या करेंगे, एक प्रश्न उत्तर लिखेंगे, उसके बाद लाइन, दो लाइन छोड़ दीजिएगा और अंडरलाइन कर दीजिएगा और आप लोग लिखते वक्त पेन का प्रयोग करेंगे। तो बच्चों, इसके बाद देखिए क्या है, मौखिक प्रश्न। मौखिक प्रश्न है, देखिए क्या कर रहा है कभी कभी शक्ति क्यों मांग रहा है? तो बच्चों, कभी ईश्वर से शक्ति क्यों मांग रहा है?
कवि ईश्वर से शक्ति इसलिए मांग रहा है कि वह अपने मार्ग पर अडिग रहे, डटा रहे। कवि किनके संताप हरने की बात कर रहा है? कवि गरीब, विकलांग, कमजोर और लाचार लोगों के संताप को हरने की बात कर रहा है। हम अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं? हम अपने देश की रक्षा करने की, रक्षा के लिए अपने आप को बलिदान कर सकते हैं। यह प्रार्थना किसने लिखी है? तो बच्चों, यह प्रार्थना मुरारी लाल शर्मा देशबंधु जी ने लिखा है। उसके बाद बच्चों है लिखित प्रश्न है, तो इसका पीडीएफ जाएगा आप लोगों के पास। और इसके बाद आता है विपरीतार्थक शब्द। विपरीतार्थक शब्द मतलब क्या होता है? विलोम शब्द। देखिए बच्चों, उपकार का क्या है? अपकार। सफल का असफल, अन्याय का न्याय, झूठ का सच, जीवन का मृत्यु, सुखी का दुखी। अब इसके बाद आता है बच्चों, पर्यायवाची शब्द लिखना है। सेवक का पर्यायवाची लिखना है दो दो। सेवक का यहाँ पे लिखा है दास होता है और नौकर होता है। प्रभु का आप पर्यायवाची लिखेंगे, पहला होगा भगवान, दूसरा होगा ईश्वर। जग का पर्यायवाची आप लिखेंगे, इसका होगा संसार और दुनिया। बलिदान का पर्यायवाची है त्याग और कुर्बानी। तो बच्चों, आप लोग अपनी किताब को अच्छे से भर लीजिएगा और कविता को याद कीजिएगा। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।